Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh Uttar Pradesh. दोस्तों लेके आए हैं निष्ठा प्रश्नोत्तरी। जी हाँ दोस्तों, कोर्स चार जो कि हमारा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में जेंडर से संबंधित है, यानी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में जेंडर किस रूप में रोल प्ले करता है। इस समय दोस्तों ये दीक्षा पोर्टल पे ये कोर्स अवेलेबल है और ये इस कोर्स की संख्या यानी क्रमांक दोस्तों चार है, जो कि एक नवंबर से पंद्रह नवंबर के बीच में दोस्तों चल रहा है। इससे संबंधित कुछ प्रश्न हैं जिनके उत्तर हम आपको दे रहे हैं। ये निश्चित ही आपको इस कोर्स को पूर्ण करने में मदद करेंगे। तो आते हैं दोस्तों, जो जो प्रश्न इससे संबंधित हैं उसको हम कंप्लीट आपको उसका सलूशन उपलब्ध कराते हैं। बिना देर किए दोस्तों आते हैं प्रश्न पे। दोस्तों पहला प्रश्न आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन लड़कों पुरुषों के बारे में एक जेंडर स्टीरियोटाइप नहीं है। स्टीरियोटाइप का पहले आप मतलब समझें। स्टीरियोटाइप का दोस्तों तात्पर्य ये होता है कि एक रूढ़ी, एक रूढ़िबद्ध अवधारणा, पहले से चली हुई एक सोच, एक कॉन्सेप्ट, एक थिंकिंग का प्रारूप, जिसे हम रूढ़ी कहते हैं। तो जैसे रूढ़िबद्ध यहाँ पे जो बातें हो रही हैं कि लड़के पुरुष बेहतर चालक होते हैं, यानी लड़के या पुरुष जो है एक अच्छे ड्राइवर होते हैं, ये माना जाता है। लड़का पुरुष परिवार के पालन करता है, ये भी रूढ़िबद्ध अवधारणा है। फिर उसके बाद लड़के पुरुषों को रोना नहीं चाहिए, यानी बहुत इमोशनल नहीं होना चाहिए, गर्ल्स तो इमोशनल होती हैं, ये भी रूढ़िबद्ध अवधारणा है। लेकिन लड़के ऑब्लिक पुरुष बच्चे पैदा करने के साथ साथ खाना भी बना सकते हैं, ये स्टीरियोटाइप नहीं है। ओके, तो यहाँ पे ये ऑप्शन सही होगा। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है? लड़कियों को स्कूल नहीं भेजा जाना चाहिए, वह शादी के लिए बनी है। तो ये बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि गर्ल्स एंड बॉयज़ बोथ को इक्वल राइट है टू गेट एजुकेशन। लड़के लड़कियों से अधिक मेहनती होते हैं, तो ये भी सही नहीं है। आप देखते हैं कि मेहनती होना व्यक्ति के स्वभाव में है, ऐसा नहीं है वो जेंडर डिसाइड नहीं करता है कि लड़के लड़कियां लड़कियों से अधिक मेहनती होते हैं। महिलाओं का स्थान घर है।
दोस्तों ये भी सही नहीं है, महिलाओं का स्थान घर है, तो सही क्या है? लड़के और लड़कियों के साथ आपको बराबरी का व्यवहार करना चाहिए, यही सही है। आगे चलते हैं। पुरुषत्व और स्त्रीत्व को संदर्भित करता है, यानी पुरुषत्व और स्त्रीत्व को संदर्भित करता है पितृसत्तात्मकता, जेंडर, लिंग भेद, यौन सेक्स। तो दोस्तों जेंडर के आधार पे ये डिसाइड होता है कि पुरुषत्व होगा या स्त्रीत्व होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। जेंडर के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? जेंडर पुरुषों, महिलाओं और ट्रांसजेंडर के बीच जैविक अंतर को दर्शाता है। जी हाँ दोस्तों, जेंडर का तात्पर्य ही है कि एक आइडेंटिटी, यानी मेल फीमेल, या अगर आपने कहीं फॉर्म भरे हैं तो इसका ऑप्शन जरूर आता है कि whether the candidate is male और फीमेल। अब एक नया ऑप्शन हो गया है ट्रांसजेंडर का। तो जेंडर का मतलब ही है कि उसकी व्यक्ति की जो शख्सियत है उसकी मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर के रूप में एक आइडेंटिटी। तो ये दोस्तों सही है, यही सही है। अब जो चीज़ें गलत हैं वो आपके सामने है। जेंडर संबंध समय के साथ और लोगों के विभिन्न समूहों के बीच भिन्न भिन्न होते हैं, ये गलत है। जेंडर महिलाओं, पुरुषों और ट्रांसजेंडर के बीच एक सामाजिक रूप से निर्मित अंतर है, ये भी दोस्तों गलत है और कोई भी नहीं। आगे चलते हैं। जेंडर और यौन यानी सेक्स के बीच आवश्यक अंतर क्या है? तो दोस्तों जेंडर, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि एक सोशल आइडेंटिटी है और सेक्स क्या है, एक बायोलॉजिकल फंक्शन है। तो जेंडर एक जैविक अंतर है, जबकि यौन सेक्स पुरुषों और महिलाओं के बीच सामाजिक रूप से निर्धारित अंतर है। दोस्तों ये गलत है। जेंडर और यौन यानी सेक्स में कोई अंतर नहीं है, ये भी गलत है, अंतर तो है ही, कोई भी नहीं। तो ये ऑप्शन आपका सही आ रहा है कि यौन सेक्स एक बायोलॉजिकल, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक बायोलॉजिकल फंक्शन है, जबकि जेंडर पुरुषों और महिलाओं के बीच एक सोशल आइडेंटिटी को फॉर्म करता है। ओके, जेंडर का मतलब होता है कि समाज में व्यक्ति का एक पहचान, that is जेंडर, वो मेल है, फीमेल है या ट्रांसजेंडर है। और सेक्स, जैसे कि आपको बताया कि ये एक बायोलॉजिकल फंक्शन है। आगे चलते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा गुण लड़कों और लड़कियों दोनों के लिए सही है? तो यहाँ पे इमोशनल होना बॉयज़ में भी होता है, गर्ल्स में भी होता है, मेहनती दोनों, लेबोरियस दोनों हो सकते हैं, स्वतंत्र भी दोनों हो सकते हैं। तो यहाँ पे सभी ऑप्शन सही हैं। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन लड़कियों महिलाओं के बारे में एक जेंडर स्टीरियोटाइप नहीं है? तो जन एक रूढ़िबद्ध जो अवधारणा लेडीज़ के प्रति बनी हुई है, जैसे लड़कियां महिलाएं खराब निर्णय लेने वाली होती हैं, ये है बना हुआ है कि उनका जो डिसीज़न होता है वो सही नहीं होता है, ये बात सही है, स्टीरियोटाइप है, रूढ़िबद्ध अवधारणा है। लड़कियों महिलाओं को पतली और सुंदर होना चाहिए, ये भी एक स्टीरियोटाइप है, बना हुआ है। लड़कियां महिलाएं बातूनी होती हैं, टाकेटिव होती हैं, ये भी सही है, रूढ़िबद्ध रूढ़ बनी है। लेकिन यहाँ का कहा जा रहा है महिलाओं के बारे में एक जेंडर स्टीरियोटाइप कौन सा नहीं है, यही लड़कियां लड़कियों महिलाओं के पास नेतृत्व कौशल है और वो किसी भी पेशे में उत्कृष्टता प्राप्त कर सकती हैं। ये जो है स्टेटमेंट, ये स्टीरियोटाइप लिए हुए दोस्तों नहीं है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जेंडर मिथक नहीं है, पहचाने। तो लड़कों के लिए साइंस और टेक्नोलॉजी है। मेंस्ट्रुएशन के दौरान लड़कियों को रसोई में प्रवेश नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये सब मिथक हैं, बने हुए हैं कि विज्ञान यानी साइंस बीएससी बॉयज़ करें या बीटेक बॉयज़ करें, ये ऑलरेडी जेंडर से रिलेटेड मिथक दोस्तों बने हैं। ये भी है कि मासिक धर्म के दौरान यानी मेंस्ट्रुअल साइकिल जब चलता है तो गर्ल्स को जो है रसोई में प्रवेश नहीं करना चाहिए, ये भी एक स्टीरियोटाइप बनी हुई है। आज भी ये चीज़ें बनी हुई हैं। लड़के तर्कशील होते हैं, लड़कियां तर्कहीन होती हैं। जी हाँ दोस्तों, ये माना जाता है कि लड़कियां जो है इलॉजिकल होती हैं, उनके पास वो थॉटलेस होती हैं, और बॉयज़ जो होते हैं रेशनल होते हैं, लॉजिकल होते हैं। ऐसी बातें अभी भी स्टीरियोटाइप के रूप में सोसाइटी में प्रिवेल करती हैं, पर ये ये चीज़ें अभी भी प्रचलित हैं। तो और जो चीज़ नहीं प्रचलित है वो है लड़कों और लड़कियों के बीच जैविक अंतर उनकी संज्ञानात्मक क्षमताओं क्षमताओं से संबंधित नहीं। जो भी बायोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं that is created by God, उससे उनका कॉग्निटिव जो भी कैपेसिटी है दोस्तों उससे संबंधित नहीं है। ये यही है जिसमें आपको टिक करने हैं। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य लिंग भेद को नहीं दर्शाता है?
तो लिंग भेद को यानी जो जेंडर का डिस्क्रिमिनेशन है उसको नहीं दर्शाता है कौन सा है स्टेटमेंट। अब इधर आते हैं, पहले हम देखते हैं कौन कौन सा दर्शाता है। तो परिवार की रोटी कमाने वाला होने के कारण रोहित अपने परिवार के लिए सभी फैसले लेता है। तो यहाँ पे मेल ओरिएंटेड है कि मेल जो है जॉब करने वाला है, यहाँ पे मेल ओरिएंटेड डिसीजन है। बंटी और उसके दोस्त आम तौर तौर पर टाई कार और टाई गन के साथ खेलते हैं। जी हाँ, बॉयज़ जो हैं गन के साथ खेलते हैं, यानी असलहे वगैरह के साथ जो खेलने का राइट है, कार चलाने का राइट है, वो बॉय को है। शारदा अपने ज़्यादातर समय रसोई में खाना बनाने में बिताती है। गर्ल्स के लिए यही स्टीरियोटाइप है कि वो अपना रसोई संभालें। तो अब यहाँ से अलग क्या है, लिंग भेद को नहीं दर्शाता यही कि शेफाली पर्वतारोही बनने के लिए ट्रेनिंग ले रही है। ये थोड़ा अलग है कि माउंटेनियरिंग का काम कर रही है शेफाली, चूँकि एक लड़की है और इस तरीके से पर्वतारोही बनने के लिए ट्रेनिंग ले रही है, तो ये लिंग भेद को नहीं दर्शाता है। आगे चलते हैं। क्या यह कथन सही है? राजनीति में सत्ता और अधिकार के पदों को संभालने में पुरुषों की तुलना में महिलाएं कम सक्षम हैं। तो यहाँ पे दोस्तों दिया गया, हाँ, महिलाओं को जैविक रूप से कमज़ोर यानी यौन सेक्स माना जाता है, वीकर सेक्स उन्हें माना जाता है, ये एक स्टेटमेंट है। दूसरा, हाँ, वे भावनात्मक रूप से कमज़ोर है और निर्णय लेने में सक्षम नहीं है, दूसरा स्टेटमेंट ये है। और तीसरा, हाँ, महिलाएं घर के काम करने के लिए अधिक अनुकूल हैं। तो दोस्तों इसका आंसर आपका होगा नहीं, वे सत्ता और अधिकार के पदों को संभालने में पुरुषों की तरह ही सक्षम है, कोई कमी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, तो आपको टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में जेंडर का क्या रोल है, ये कोर्स फोर जिसको निष्ठा प्रशिक्षण से संबंधित जो दोस्तों है दीक्षा पोर्टल पे अवेलेबल है। ये प्रश्नोत्तरी हमने आपके सामने प्रस्तुत की, आपको कैसी लगी? अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिएगा, चैनल पे कमेंट करिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने शिक्षक भाई बहनों के बीच में शेयर करिएगा। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.